दोस्तों, क्या आपका मोबाइल बहुत ही Slow Charge होता है? जब भी आप अपने मोबाइल को चार्ज में लगाते हैं तो तीन से चार घंटे या फिर इससे भी ज़्यादा समय लग जाता है 100% चार्ज होने में। तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको कोई भी ऐप के बारे में नहीं बताऊंगा, कुछ ऐसे हिडन सेटिंग बताऊंगा जिसे अगर आप अपने मोबाइल के अंदर कर लेंगे तो आपका जो मोबाइल फ़ोन है देखते ही देखते दोस्तों चार्ज हो जाएगा, वो भी जीरो से लेकर हंड्रेड परसेंट। इतना तेज़ी से आपका मोबाइल चार्ज होगा कि आपको खुद पर विश्वास नहीं होगा। आपको अलग से कोई भी ऐप डाउनलोड नहीं करना है, चाहे आपका मोबाइल नया हो या फिर पुराना हो, किसी भी कंपनी का हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये सेटिंग दोस्तों सभी मोबाइल में आसानी से मिल जाता है और सिर्फ एक बार आपको करना है, एक बार करके आप छोड़ दो, हमेशा दोस्तों आपका मोबाइल फ़ोन इतना Fast Charge होगा ना, हर कोई देख करके चौंक जाएगा। तो अगर आप जानना चाहते हैं ये कौन सी सेटिंग है, कैसे आप अपने मोबाइल में करेंगे, तो उसके लिए इस वीडियो को लाइक कर दो एंड कंटिन्यू गाइस इस वीडियो को देखते रहो। तो आइए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ आखिर मोबाइल के अंदर आपको कौन-कौन सा हिडन सेटिंग करना है, जिसके बाद दोस्तों आपका जो मोबाइल है वो एकदम Fast Charge होने लग जाएगा। ठीक है, अभी दोस्तों देखो बहुत से प्ले स्टोर पर ऐसे ऐप आते हैं जिससे आप डाउनलोड करके भी अपने मोबाइल को Fast Charge कर सकते हैं, लेकिन बात है कि बिना ऐप का, यानी कि आपको कोई भी ऐप डाउनलोड नहीं करना पड़े और आपका Mobile Fast Charge होने लग जाए, तो उसके लिए दोस्तों आपको सेटिंग करना पड़ेगा। और जो सेटिंग मैं आपको बताऊंगा ये बहुत ही यूजफुल सेटिंग है और एक बार करके आपको छोड़ देना है, हमेशा आपका Mobile Fast Charge होगा। ठीक है, तो सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या है, अपने मोबाइल के अंदर ये जो सेटिंग्स है इसे आपको ओपन कर लेना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको एक दो नहीं बल्कि चार सेटिंग करना है। अगर कोई भी एक सेटिंग आप मिस कर जाएंगे ना तो आपका Mobile Fast Charge नहीं होगा। तो अगर आप चाहते हैं आपका Mobile Fast Charge हो तो चारों सेटिंग देखकर जाना और अपने मोबाइल के अंदर अप्लाई करना। ठीक है, तो सबसे पहले नंबर का सेटिंग करने के लिए आपको एकदम नीचे आना है। यहाँ पर नीचे आपको देखने को मिल जाता है डेवलपर ऑप्शन। अगर दोस्तों आपके मोबाइल में डेवलपर ऑप्शन ऑन नहीं है तो इसे आपको क्या करना होगा, ऑन करना होगा। ऑन करने के लिए अबाउट फोन में जाकर बिल्ड नंबर पर सात से आठ बार क्लिक करेंगे तो ये ऑन हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद आपको इसे ओपन कर लेना है। ओपन करेंगे, इस प्रकार से आपको इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब डेवलपर ऑप्शन के अंदर दोस्तों आपको दो सेटिंग करना है और दो बाकी के सेटिंग बाहर करना है। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे नंबर वन का जो सेटिंग करना है वो है रनिंग सर्विसेज, आप देख सकते हैं, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों आपको ये चीज़ चेक करना है आपके मोबाइल में कौन-कौन सी सर्विसेज रन हो रही हैं, क्योंकि जब भी आप अपने मोबाइल को चार्ज में लगाते हैं तो अगर आपके मोबाइल में बहुत से सर्विसेज रन हो रहे हैं तो उसी वजह से आपका Mobile Fast Charge नहीं हो पाता, एकदम Slow Charge होता है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको चेक करना है, अगर आपको लगे कोई सर्विस ऐसा चल रहा है जो आप यूज़ नहीं कर रहे हो तो तुरंत उसके ऊपर आपको क्लिक करना है और उसे यहाँ से आपको स्टॉप कर देना है और ओके कर देना है, ठीक है। जिसके बाद दोस्तों वो सर्विस स्टॉप हो जाएगा और आपका Mobile Fast Charge होगा, ठीक है। तो ये चीज़ दोस्तों आपको यहाँ पर आकर चेक कर लेना है कि आपके मोबाइल के अंदर कौन कौन सी सर्विसेज रन हो रही हैं। जो सर्विस आपको सही नहीं लगे उसे तुरंत के तुरंत स्टॉप कर देना, वरना आपका Mobile Fast Charge नहीं होगा, ठीक है। तो ये पहला सेटिंग आप यहाँ पर करेंगे। उसके बाद आपको बैक करना है। अब यहीं पर दोस्तों आपको दूसरे नंबर का भी सेटिंग करना है, तो उसके लिए आपको यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको दूसरे नंबर का सेटिंग देखने को मिल जाता है, जो कि है बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट। अब यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे तो आपके मोबाइल के अंदर ये जो लिमिट है ये स्टैंडर्ड लिमिट पर सेट होगा, या फिर हो सकता है आपके मोबाइल के अंदर चार या फिर पाँच इससे भी ज़्यादा पर सेट हो। तो इससे दोस्तों होता क्या है, हमारे मोबाइल के अंदर अगर एक से ज़्यादा प्रोसेस चल रहे हैं और आप अपने मोबाइल को चार्ज में लगाए हैं तो कभी भी आपका Mobile Fast Charge नहीं होगा, बहुत ही Slow Charge होगा और आपका मोबाइल बहुत ज़्यादा हीट भी करेगा, जिससे हो सकता है बैटरी फूट जाए, मतलब कि दिक्कत भी हो सकता है, या फिर बैटरी हेल्थ ख़राब हो जाए। तो अगर आप चाहते हैं ये चीज़ आपके मोबाइल के अंदर ना हो तो कभी भी दोस्तों आपको इसे स्टैंडर्ड लिमिट पर सेट करके नहीं रखना है। इसे दोस्तों नो बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट पर या फिर एटमोस्ट वन प्रोसेस पर सेट करना है, ठीक है। तो फिलहाल हम इसे नो बैकग्राउंड पर कर देते हैं, क्योंकि हम अपने मोबाइल के अंदर बैकग्राउंड में कोई भी प्रोसेस रन नहीं करवाना चाह रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ दोस्तों आपको यहाँ पर ध्यान से कर लेना है, ये सेटिंग बहुत इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ, तो कोई भी सेटिंग आप मिस मत करना, ठीक है। तो दो सेटिंग आपको इससे डेवलपर ऑप्शन के अंदर कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको इससे बाहर आ जाना है, ठीक है। अब दोस्तों आपको तीसरे नंबर का सेटिंग करना है। तीसरे नंबर का सेटिंग आपको करने के लिए वापस से सेटिंग को ओपन करना है, लेकिन इस बार आपको डेवलपर ऑप्शन के अंदर नहीं जाना है, ठीक है। इस बार आपको जाना होगा बैटरी वाले सेटिंग में, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, ये रहा बैटरी वाला सेटिंग, आपके मोबाइल में या फिर किसी भी मोबाइल फ़ोन में दिया ही होता है, ठीक है। तो इससे आपको यहाँ पर ओपन कर लेना है। अब इसे ओपन करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको बैटरी वाले सेटिंग को चूज़ करना है। इस तरह से दोस्तों आपके बैटरी का पूरा का पूरा सेटिंग ओपन हो जाएगा कि कितना घंटा आपका बैटरी चलेगा, कितना परसेंट चार्ज है एंड जो भी चीज़ें हैं वो सब यहाँ पर ग्राफ वगैरह देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों तीसरे नंबर का सेटिंग करने के लिए नीचे आएंगे तो यहाँ पर दिया हुआ है मोर बैटरी सेटिंग्स, तो इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहीं पर आपको तीसरे नंबर का सेटिंग देखने को मिल जाता है, जो कि है फास्ट चार्जिंग। अब यहाँ पर देखेंगे आपके मोबाइल के अंदर फास्ट चार्जिंग दिया है, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट ये जो है बंद होता है कंपनी की तरफ से, इसे मैनुअली ऑन करना पड़ता है। तो अब आप इसे मतलब कि ऑन ही नहीं करेंगे तो आपका मोबाइल कहाँ से Fast Charge होगा, जरा सोचिए, है ना। तो सभी मोबाइल फ़ोन के अंदर आजकल ये आने लग गया है, तो इसे सबसे पहले आपको ऑन करना पड़ेगा, तभी जब आप अपने मोबाइल को चार्ज में लगाएंगे तो आपका Mobile Fast Charge होगा, ठीक है।
तो ये तीसरे नंबर का सेटिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इसे यहाँ पर कर लेना है। जिसके बाद दोस्तों फोर्थ नंबर का सेटिंग आपको करना है जो कि और ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Mobile को Fast Charge भी करेगा, बैटरी को भी प्रोटेक्ट करेगा। उस सेटिंग का नाम है प्रोटेक्ट बैटरी, जो कि इसी के नीचे दिया हुआ है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। ये फोर्थ नंबर का सेटिंग है। अब दोस्तों इसे ऑन करने का फ़ायदा क्या होगा, ये दोस्तों आपके बैटरी का लाइफ भी इंक्रीज करता है, Fast Charge होने में मदद भी करता है और बैटरी बैकअप भी बढ़ाता है। तो ये एक सेटिंग दोस्तों आपके कितना ज़्यादा काम आ सकता है आप ज़रा सोच सकते हैं, है ना। तो इस सेटिंग को कभी भी बंद करके मत रखना, इसे दोस्तों आपको ऑन करके रख लेना है। तो ये चार सेटिंग दोस्तों आपको अपने मोबाइल के अंदर बस करना है। उसके बाद दोस्तों बिंदास होकर आप अपने मोबाइल को चार्ज में लगा दीजिए, आपका मोबाइल इतना तेज चार्ज होगा कि हर कोई देख करके चौंक जाएगा। वीडियो पसंद आए हो तो लाइक और शेयर कर देना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।